आस्ट्रेलिया वर्सेस पाकिस्तान आज आस्ट्रेलिया के जानब से पैट कमिंज ने जब प्रेस कॉंफरेंस की तो काफी वो पूरा तमाथ दिखाई दिए अब कैसी बॉड़ी लेंग्विज लगती है किस तरह का मैच एक्सपेक्ट किया जा सकता है दोनों टीमें वो एक ही कष्टी के सवार लगती है अभी तक जड़ के हालात है दोनों को एक मैच में नाकामी कर सामना करना पड़ा है और उन्हों पिछला मैच जो है वो सिरलंका किलाव का खाथा कन्विंसिंग ली जीता और फाइट बैक करके जीता आकर में तो इससरा वो पर वो टीम वापस आई है और ऐसा बहुत हम देखने को मिलता है कि ऑस्टेलिया जो है किसी आलमी इवंट में इस तरह के दबाओ में टोर्नमेंट शुरू करें तो पाकिस्तान के पास मौका तो है क्योंकि जो कंडिशन्स हैं यहां पर बैटिंग के लिए और ज्यादा फे समझ से बालातार हो जाता है और मेरे खाला है कि बाबर आजम को अब कान भरने की जरूवत है जो बाहर से आवाजें उपना शुरू हो गई है और जिस तरह पाकिस्तान की बैटिंग पर बैटिंग की अप्रोच पे आप सवाला उपने लगे हैं मेरे खाला अब उसको संजी है जहां पर गेंज ज्यादा उड़ती है क्योंकि थोड़ा सा यह बुलंती पर वाकिया यहां ज्यादा चखे लगते हैं भारत के दीगर जो मैदान है उनमें जो यह बिल्कुल तारिक सब्सक्राइब है कि हमारे जो प्लेयर्स हैं वो अभी तक उन्होंने अपने जो फर्स विल्कम बैक इन जो श्रगाते जब वर्ल्ड कप सटार्ट होता है तो तमाम ही श्वायकीन में काफ़ी जोश होता है खार यहसा है पार्यारिया यह पहला वरल्ड कप है जिसमें पाकिस्तानी श्वायकीन जो है वो यह मैच्च देखने लाइव नहीं ज़हा सके टीवी स्क शायकीन को मुकमल वीजे जारी नहीं हुए और सहाफियों को भी कुछ-कुछ वीजे जारी हुए है यूसफ साफ में आपके जाने बाना चाहूंगी ये इंडिया की तरफ से जो एक दाम है ये इसको किस तरह से देखते हैं कि कोई शायकीन क्रिकेट नहीं है मैचस देखने के मौजूद और पर उसके बाद जो सहाफी है उन्हें में मुकमल तोर पर वीजे जो है वो नहीं दिये रहा है देखे अब साथ जब भी ICC किसी मुलग को कोई इवेंट अवार्ड करती है तो उस पर पर लिखा यह जाता है कि वह तमाम जितने भी यहां पर सहाफी होंगे जि तक उन्होंने कम्प्लीट नहीं किया अगर यह एवेंट किसी और मुलक होता दो यकिनी तरफ पर आइसी से बिस पर सक्ट एक्शन लेती लेकिन चोंके इंडियन क्रिकट बोर्ड के बहुत सारी अफीशिट के साथ उनके अच्छा से तल्वकात उं प्रिये के इंडिया एक खाना पूरी के लिए उन्होंने दिया कि दुखा सके जहां वीज़े देना शूरू करती है अब भी दुबारा पाकिस्तान के इंडियों ने उससे तरफास किये कि पाकिस्तानी फैंस को भी वीज़े जारी कि बहुत से पाकिस्तानी फैंस ने अपने टिकर्स पर चेस का फिर जाइट सब हमने देखा जब वो क्राउड वहां पर मौझू था पाकिस्तान इंडिया की मैच में किस तरह से एक डॉंटिंग की गई पाकिस्तानी फ्लेयर्स को उस पर बड़ा स्ट्रेस होता है और पिर हम मैं इसमें आट करना चाहूंगी कि गौतम गंबीर ने भी ब आज उन्होंने एक भारती इंडियन टीवी चैनल से बात करते हो ये कहा है कि हम जब पाकिस्तान गए थे तो वालबन पिशावर या किसी ग्राउंड में तमाशाई की तरफ से कोई चीज आई थी जो इर्फान पिठान को लगी थी उनका कहना ना क्योंकर पाकिस्तान की हॉ भी हम लगते हैं उन्होंने लेकर